नमस्कार दोस्तों, आपके पास ये notice आया होगा, अगर आपका refund क्लेम हुआ होगा, अगर आपका डिडक्शन जो फॉर्म 16 में है और जो चैप्टर 6 में आपने क्लेम किया है उसमें डिफर है, तो आपने इसका जवाब भी दे दिया होगा, जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस video में आपके साथ डिस्कस किया था। जवाब देने के दो तरीके थे। अगर आपको लगता है कि आपके क्लेम्स करेक्ट हैं तो आपने जवाब दे दिया होगा फर्स्ट वाला। अगर आपके क्लेम्स करेक्ट नहीं है तो आपने रिटर्न को रिवाइज किया होगा और रिवाइज करके आपने response दे दिया होगा। दोस्तों अब क्वेश्चन आता है कि मैंने response तो दे दिया, response तो दे दिया, बट refund अब कितने दिन में आएगा, refund में कितने डेज लगने वाले हैं। तो पहला तो आता है response मेरा कि आपने जो response दिया कि मेरा सब कुछ पहले ही रिटर्न में सब कुछ करेक्ट था, तो मैंने पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट किया था, तो इसमें कितने दिन लग रहे हैं। दूसरा वाला कि मैंने रिटर्न रिवाइज करी है और फिर response दे दिया, इसमें कितने दिन लग रहे हैं, ये क्वेश्चन है। तो दूसरे ऑप्शन में तो दोस्तों कुछ समय लग सकते हैं, दूसरे सेकंड ऑप्शन में जो डेज हैं वो ज्यादा हो सकते हैं आपके। मैं अभी बात करूंगा फर्स्ट ऑप्शन की। तो फर्स्ट ऑप्शन में दोस्तों हमारे केसेस में जो हमने रिप्लाई दिए 90% केसेस में, जी हाँ 90% केसेस में refund जो है 3 टू 5 डेज वर्क, वर्किंग डेज में refund आ गया है। जी हाँ दोस्तों, 3 टू 5 वर्किंग डेज में refund आ गया है। अगर आपने फर्स्ट वाला response दिया है और 5 से 7 दिन से ऊपर हो चुका है और आपका refund नहीं आया है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, इसका video मैंने आपके लिए ऑलरेडी बनाया हुआ है, कैसे आपको ऑप्शन सेलेक्ट करने हैं, क्या आपको उन ऑप्शंस में जवाब देना है, क्या डिस्क्रिप्शन में देना है। इसके लिए video का जो लिंक है मैं इस video के एंड में भी आपके लिए शेयर कर दूंगा, आई बटन में भी आपको ऊपर मिल जाएगा और आपको डिस्क्रिप्शन में भी दिख, दिख जाएगा कि अगर 5 से 7 दिन में refund नहीं आया है तो आपको क्या करना है। सेकंड ऑप्शन की मैं बात कहूं तो इन रिवाइज करने के बाद, रिवाइज करने के बाद आप वेट करो 10 से 15 दिन। जी हाँ, 10 से 15 दिन आप वेट करो। सेकंड ऑप्शन अगर आपने सेलेक्ट किया है तो जो ये सेकंड ऑप्शन है आपके सामने, तो आपको वेट करना है 10 से 15 दिन का। रिवाइज करने के बाद, उसके बाद भी नहीं आता है तो अगेन जो video के एंड में आपको video मिलने वाला है वो video देख, देख के आप जो मैंने video में प्रोसेस फॉलो करी है वही प्रोसेस आप फॉलो कर सकते हो दोस्तों, तो उससे आपका refund थोड़ा फास्ट प्रोसेस हो सकता है। अगर आपको ये video पसंद आया हो और डेफिनेटली अगर ये करने के बाद आपको लगता है कि हाँ आपका refund थोड़ा फास्ट प्रोसेस हुआ है, तो आप प्लीज कमेंट बॉक्स में आके जरूर शेयर भी करेगा आपका एक्सपीरियंस और video को लाइक भी जरूर करेगा दोस्तों। मिलते हैं नए video में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।